ये Container से आप गमला कैसे बना सकते हैं, इस पे पूरा फुल डेडिकेटेड वीडियो है। इसमें बैर का plant लगा के मैं बताऊंगा। इसमें अमूनम जो भी plant आपसे सर्वाइव नहीं करता है वो सब plant आप लगा सकते हैं। और इसके मिट्टी बनाने के लिए अगर छत पे लगाना चाहते हैं तो कैसे लगा सकते हैं, उसके लिए हम पूरा डिटेल बताएंगे। आप अंत तक वीडियो देखते रहें। मेरे वीडियो को लाइक सब्सक्राइब शेयर करें। पहले आप कबाड़ वाले के यहाँ जाइएगा या कहीं जाइएगा, वहाँ आपको ये सब्जी मार्केट में भी जाइएगा तो ऐसा Container आपको मिल जाएगा। ये Container अल्युमिनियम आपको पचास या पच्चीस रुपये में मिल जाएगा, क्योंकि केजी के भाव से इसके बाद बिकने लगता है, क्योंकि इसे मूसा या कोई चीज़ कुतर देता है जिसके कारण केजी के भाव में बिकने लगता है। इसे बनाने के लिए आपको दो चीज़ आवश्यकता होगी। अगर बोरी का प्रयोग नहीं करना चाहते तो नहीं कर सकते हैं नीचे, लेकिन बोरी का प्रयोग कीजिएगा तो एक काम आपको करना होगा। अगर मेरी तरह बोरी का ये इसलिए मैं प्रयोग किया हूँ कि चारों तरफ से मिट्टी ये इधर उधर ना बहे, और नहीं बहेगा तो बहुत अच्छा रहता है। ऐसे Container में बहुत अच्छा plant ग्रो होता है। आप सब्जी का plant ले लीजिए या कोई चीज़ का plant ले लीजिए, बाईस इंच वाला गमला जितना भी चीज़ का यूज होता है, बड़ा बड़ा जो आप कोई सेम का, फली का या कोई चीज़ का, वो सब Container में आराम से ग्रो कर जाएगा और आराम से आप इसका साथ देगा और ये plant खूब आपका फलेगा। इसलिए Container gardening कर, करना बहुत आसान होता है। Container gardening में ये फ़ायदा होता है, जो आप ये सब चीज़ लगाइएगा, इसमें छेद करना पहले स्टार्ट कीजिए। छेद इसलिए कीजिए क्योंकि छेद कर दीजिएगा तो नीचे पानी का बहाव ठीक होगा, अंडरफ्लो ना करेगा। पहले इसमें मिट्टी डालने के लिए बहुत सारा प्रकार का मिट्टी बनता है, लेकिन आपको जो जो मिट्टी मैं बताऊंगा वो कर दीजिएगा। इसे पहले चारों तरफ से अगर ढकना चाहते हैं, जो भी छेद है वो ढक सकते हैं, दो तीन बोरा लगेगा, आराम से हो जाएगा। लेकिन ऐसे आप चाहते हैं तो आप पहले आप अगर छत पे लगाना चाहते हैं तो पथरी भर दीजिए, एक लेयर जितना मैं मिट्टी भरा हूँ आप पथरी भर दीजिए। जो आपका रेत वाला जो पथरी आता है, जो आपका वो जो बड़ा बड़ा होता है वो भर दीजिएगा एक लेयर, जिससे पानी नीचे जाएगा। और आपको लाइट वेट बनाना है, इसके लिए आपको बहुत सारा सामान रखना होगा। मैं तो मिट्टी भर के ही काम चलाऊंगा क्योंकि मेरा plant नीचे ही रहेगा, ज़मीन पे ही रहेगा, लेकिन Container में रहेगा। और मैं एक बैर का plant लाया हूँ कल, और एक आपको नींबू का plant लाया हूँ, एक शरीफा का plant लाया हूँ और एक आप ड्रैगन फ्रूट लाया हूँ। सभी को Container gardening में वहीं लगाऊंगा क्योंकि Container gardening सूटेबल होता है वीडियो बनाने में भी। और ये एक जगह आपको रहेगा तो थोड़ा मोड़ा फलता है, लेकिन ज़मीन पे अगर जैसे ही लगाइएगा तो बहुत ज़्यादा फलने लगता है। तो ये फ़ायदेमंद ये भी होता है, इसलिए आप पहले लगाना एक स्टार्ट कीजिए और इसमें आप Container में लगाना स्टार्ट कीजिए। Container में लगाने के लिए आपको पथरी भर देना होगा। पथरी आपको कहीं से आपको आराम से मिल जाएगा, या आपका कंस्ट्रक्शन का काम हुआ होगा वो पथरी अगर बचा होगा तो भर सकते हैं, नहीं होगा तो आप मिट्टी भी भर सकते हैं। लेकिन अगर आपके पास इसमें जो छत पे लगाने के लिए आपको अच्छी तरह से मिट्टी बनाना होगा। छत पे वाला मिट्टी जो होता है वो लाइट वेट रहना चाहिए, इसमें पत्ती की खाद अच्छा रहता है। आप पत्ते की खाद में पत्ता ले सकते हैं। इसमें एक लेयर पत्थर के बाद पत्ता थोड़ा भर दीजिएगा, उसके बाद खूब अच्छा तरह से पत्ता जब सड़ेगा गलेगा तो वो भी देगा। और एक लेयर आपको वर्मी कंपोस्ट या आपको जो भी सड़ी हुई गोबर की खाद होगा एक के जी के मात्रा में वो भी भर दीजिएगा। और उसके ऊपर से मिट्टी डालना चाहते हैं तो डाल दीजिएगा, नहीं तो मिट्टी अगर नहीं डालना चाहते हैं तो ये इसलिए होता है कि छत का वज़न बढ़ जाएगा तो छत गिरने का गिरने का तो चांस नहीं रहता है, लेकिन वज़न ज़्यादा हो जाएगा सभी Container में तो थोड़ा ज़्यादा वज़न आने लगेगा। तो इसलिए आप छत को थोड़ा बचाव के लिए आप इसमें लाइट वेट वाला कीजिएगा, वर्मी कंपोस्ट रखिएगा, कोकोपीट रखिएगा, वर्मी प्लाइट खुलाइट रखिएगा और आपको कोकोपीट यही सब तीनों मिला के और आप इसमें मस्टर्ड केक का खली एक मुट्ठी रख दीजिएगा। उसके बाद नीम खली एक मुट्ठी रख दीजिएगा, थोड़ा सा जिंक रख दीजिएगा, थोड़ा सा बोरॉन रख दीजिएगा। अगर Container gardening ऑर्गेनिक करना चाहते हैं तो ये सब चीज़ नहीं रखिएगा, जिंक बोरॉन। इसमें अलग आप जीवामृत, घन जीवामृत बनाइएगा। इसी गार्डनर दोस्त पे आपको मिल जाएगा जीवामृत बनाने का विधि। आप गार्डनर दोस्त जीवामृत सर्च कीजिएगा तो मिल जाएगा वो वीडियो। और आप ऐसे ही Container पूरा भर के अच्छी तरह से और इसे अच्छी तरह से मिट्टी को मिला दीजिएगा। और इसमें आपको जो भी खाद देना का मन होगा वो सब खाद दीजिएगा, लेकिन थोड़ा कम मात्रा में दीजिएगा। जैसे यूरिया हो गया, डीएपी हो गया, ये सब मिला के पोटास हो गया और ये सब जो भी आपको जो मैं बताया हूँ वो सब सेम सेम मात्रा में मिला लीजिएगा। और चारकोल भी मिला सकते हैं। और ये सब मिला के अगर इसके लिए बनाना चाहते हैं, नींबू लगाना चाहते हैं, या मैं जैसे बैर लाया हूँ बैर लगाना चाहते हैं, और इसमें अगर आप बराबर आप एक मुट्ठी या एक मुट्ठी के करीब आप दे दीजिएगा ये जो आता है चायपत्ती की खाद, तो उससे आपका plant एकदम best रहेगा। और इसके बीच में होल करके बीच में ही सेंटर में लगाइएगा। मेरा एक plant में कुछ खासियत हो गया है जो खामी आप में भी आ सकता है, इसलिए ये पूरा वीडियो अंत तक देखें। देखिए ये plant मैंने जो बैर का लाया था उसका थोड़ा नीचे से ऐसे लगाया हूँ और ऐसे करवट किया तो ये टूट गया है, जो कि मेरे लिए बहुत दिक्कत है। ऐसे कर दिया जिसके कारण ये टूट गया है बीच से, जहाँ से आपको कलम होता है, इसलिए कलम के नीचे से ही आपको मिट्टी भरना है। और देखते रहिए, जब कलम मोटा हो जाएगा तब ऊपर भर देना होगा। और ऐसे तो लगाना बहुत आसान होता है। और इसमें आप ऐसे तो इसमें आप बलुई मिट्टी रखिएगा तो बहुत अच्छा रहता है। बलुई मिट्टी लाइट वेट रहता है मिट्टी और सब मिट्टी तो, लेकिन बलुई मिट्टी में ये होता है जो आपको पानी देना होगा ज़्यादा से ज़्यादा। इसलिए मैं देखिए कैसे ये टूटने का कगार पे होने लगा है, इसलिए मैं इसे आज दो चार दिन पहले लगाऊंगा, उसके बाद इसे घर में ही रखूँगा, घर में रखूँगा जिससे ये plant सट जाए और दस दिन लगेगा सटने में। सट गया तो ठीक है, नहीं सटेगा तो सूख भी सकता है, ऐसा भी चांस आ गया है, क्योंकि ये उधर जो थोड़ा झुकाए थे उसके कारण ये ऐसा हुआ है। इसे मैं बांध दूंगा, कोई पन्नी के सहारे बांध दूंगा, जिससे ये होगा जो सट जाए आराम से। ऐसे सट जाना चाहिए, बहुत चांस रहता है सटने का। इसको लिए मैं एक रस्सी के सहारे से इसे बांध दूंगा ये plant को अच्छी तरह से, और एक इसमें खम्भा गाड़ दूंगा, जो खम्भा कोई चीज़ का हो, और इसे भारी होने, भारी हो जाएगा, इसे दो आदमी के सहारे उठाना होगा, इसीलिए मैं एक आदमी के सहारे ही चाहता हूँ करना, इसीलिए आपको बता रहा हूँ। जो वो सब वर्मी कंपोस्ट और वर्मी को लाइट और आप कोकोपीट रख सकते हैं। ये सब रखने के लिए आप ले आइए ऑनलाइन या नर्सरी से ख़रीद के ले आइए, चौबीस पच्चीस रुपये के जी के हिसाब से पड़ जाएगा। मिट्टी भी उतना ही पड़ेगा, क्योंकि मेट्रोपॉलिटन सिटी में मिट्टी नहीं मिलता है, तो वहाँ बजरी का प्रयोग किया जाता है। और ऐसे ही करके आप बना लीजिए और इसमें बराबर आप वर्मी कंपोस्ट एक मुट्ठी रखते रहिए महीने में या पंद्रह दिन पे। तो ये देखिए कैसे मेरा टूट गया था, तो वहाँ से मैं बांध दिया हूँ। अब देखिए लगता है या नहीं, और ऐसे तो लग ही जाएगा, ज़्यादा चांस रहता है सट जाने का। ऐसे आम में भी हो जाता है, बहुत सारे चीज़ में जो आप कमज़ोर ले लीजिएगा तो वैसे ही होता है, क्योंकि ये बड़ा plant था और मैं उतना।